इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Digemax Tablet का इस्तेमाल पैनक्रिएटिक एंजाइम की कमी के इलाज के लिए किया जाता है। यह एक पैनक्रिएटिक एंजाइम सप्लीमेंट है जो डाइजेशन में मदद करती है। यह दवा मल की आवृत्ति और पेट की बेचैनी भी कम करती है। Digemax Tablet को भोजन या नाश्ते के साथ या तुरंत बाद बहुत सारे पानी के साथ लिया जाना चाहिए। यह एंजाइम्स को भोजन में मिलने में मदद करता है ताकि वे इसे पचाने में मदद कर सकें। आपको जो Dose दी जाएगी वो आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। आपको दवा लेना तब तक जारी रखना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर आपसे उसे रोकने के लिए न कहे। आप इसे अपने शेष जीवन के लिए ले रहे हैं, इसलिए एक दिनचर्या बनाएं और सुनिश्चित करें कि आप इसे नियमित रूप से लेते हैं। Digemax Tablet केवल आपके इलाज का एक हिस्सा हो सकता है जिसमें विशेष आहार शामिल हो सकता है। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में पेट में दर्द, पेट में पेट फूलना और डायरिया, दस्त शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या यह ठीक नहीं हो रहे हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके हो सकते हैं। अगर आपको गठिया, अस्थमा या कोई एलर्जी है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर आपको डायबिटीज़ है तो यह दवा आपके ब्लड शुगर लेवल को प्रभावित कर सकती है और इसी कारण आपके डायबिटीज़ के इलाज को भी प्रभावित कर सकती है। आपको इसे एंटासिड के साथ में या उसी समय नहीं लेना चाहिए। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान कराती हैं तो डॉक्टर से बात करें कि क्या यह आपके लिए सुरक्षित है। जब आप इसे ले रहे हैं तब आपके डॉक्टर नियमित ब्लड टेस्ट कर सकते हैं ताकि यह आपकी मदद कर सके। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।